जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का GURUJI world exam study platform में। उम्मीद है आप और आपका परिवार बेहतरीन और उम्दा होगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप सभी को कंप्यूटर जगत के बारे में ए टू जेड ज्ञान कराएँगे। किस तरीके से कंप्यूटर की जनरेशन से चार से पाँच नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इससे पहले यह भी आपको बता दें, कंसंट्रेशन के साथ वीडियो को देखना, और आज आपका ये कंप्यूटर का प्लेलिस्ट मैंने तैयार कर दिया है, रेडी कर दिया है विद क्वेश्चंस के साथ। लिंक कमेंट बॉक्स में है, चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए हम बात करेंगे कंप्यूटर जनरेशन क्या है, अभी तक आपने क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है। ये चैप्टर लेंदी होने वाला है, बड़ा हो सकता है क्योंकि यहीं से क्वेश्चंस बनेंगे। ये आपको पता होना चाहिए। बहुत अच्छा मजा बहुत आएगा कि किस तरीके से कंप्यूटर स्टार्टिंग में बने थे और उनका कितना कितना आकार था, ये भी आपको पता चलेगा। एक बड़े-बड़े कमरे के आकार के बराबर कंप्यूटर हुआ करते थे और आज एक टेबल में जो है कंप्यूटर समाहित हो गया है। मजा आएगा, बहुत ध्यान से देखने की आवश्यकता है और एक लेंदी लेंदी वर्ड जो है उनकी व्याख्या हम करेंगे विद मैप के साथ। तो डालिएगा heading generation of computer. Computer की पीढ़ियों को मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा गया है। अगर यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई जनरेशन ऑफ कंप्यूटर कितने पार्ट में डिवाइड है, फाइव पार्ट में डिवाइड है, पांच भाग है दोस्तों। यानी जैसे जैसे समय परिवर्तन हुआ, हम एक नए समय में एंटर किए और एक नया आविष्कार हुआ और कंप्यूटर का कहीं ना कहीं एक पूरा सिस्टम ही चेंज हो गया। जैसे कि प्रत्येक जनरेशन में कंप्यूटर के आकार, प्रकार और उसकी कार्यप्रणाली में काफी बदलाव होते आए हैं और वर्तमान समय में कंप्यूटर काफी आधुनिक हो चुके हैं। मेरी बात ध्यान से समझिएगा कि जिस तरीके से पुराने लोग बिना घड़ी के समय बता दिया करते थे और एक ऐसी घड़ी आई दोस्तों जिसमें अलार्म सेट करने के लिए बहुत समय लगता था। आपने कैमरे का जमाना सुना होगा कि एक कैमरे से फोटो खींचने के लिए व्यक्ति को 12-12, 24-24 घंटे का इंतजार करना पड़ता था, तब एक फोटो क्लिक होती थी। आ-, आज के कंप्यूटर, आज के कैमरे जो होते हैं वो एक क्लिक में फोटो। अब देखिएगा इसी तरीके से कंप्यूटर जगत में पांच पीढ़ियां हैं। मजा आएगा, इंटरेस्टिंग चैप्टर है। उसी पांच में से हेडिंग डालिएगा, पहली पीढ़ी जो है, पहली पीढ़ी जब 1937 में जब कंप्यूटर आए थे दोस्तों, उस समय के कंप्यूटर थे कैसे। तो 1937 से उन्नीस सौ तिरपन का जो एक इरा है, एक कार्यकाल है, वो पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों को यहां पर ले जाता है। तो यहां याद, याद रखिएगा कि पहली पीढ़ी यानी फर्स्ट जनरेशन, इस पीढ़ी के कंप्यूटरों में मेमोरी के लिए वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता था। तो क्वेश्चन यहीं से बन गया दोस्तों। अब मैं वैक्यूम ट्यूब की बात करें, अगर मैं बताऊं ना इसको और मैं आगे बढ़ जाऊं तो ये कहीं ना कहीं मेरी और मेरे बच्चों की नाकामी होगी। तो समझिएगा कि आपके घर में पुरानी टीवी हुआ करती थी, आज भी है, जिसको ब्लैक एंड व्हाइट टीवी, जिसमें आप रामायण वगैरह, जूनियर जी आर्यमान, ये सब शक्तिमान देखते थे। तो उसमें जब आप जैसे ही क्लिक करते थे तो पीछे एक अलग तरीके का प्रकाश होता था। जब आप पीछे देखोगे टीवी का जो पीछे का भाग निकला हुआ होता है, उसमें एक तरीके की वैक्यूम ट्यूब होती है दोस्तों। तो वैक्यूम ट्यूब जो है, उन्हीं उसी वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में हुआ करता था। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किस पीढ़ी के कंप्यूटरों का एक हिस्सा था, तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों का हिस्सा था। अगर आप टीवी के पीछे वाला पार्ट अगर खोलते, ट्रांजिस्टर, टीवी, टेलीविजन, तो उसमें से ये ट्यूब आपको देखने को मिलती। ठीक है, चलिए, वैक्यूम ट्यूब के कारण यह कंप्यूटर आकार में बड़े होते थे। आप देखिए इतना भारी कंप्यूटर का सिस्टम, ये तो छोटी सी फोटो है। सीमित मेमोरी वाले, यानी बहुत छोटी मेमोरी होती थी, बड़े तो बहुत होते थे लेकिन छोटी मेमोरी होती थी। अधिक बिजली, बिजली अच्छा बहुत लेते थे। अच्छा, बिजली की इस समय अगर देखा जाए उस समय भी और आज भी वही सिस्टम है। बिजली जैसे पहले बनती थी आज भी, लेकिन तरीके अलग हो गए। तो बिजली का जो है खर्च बहुत होता था। कौन से? पहली पीढ़ी में, जिसमें वैक्यूम ट्यूब हुआ करता था। आकार कैसा था? बड़ा था। मेमोरी कैसी थी? सीमित थी। इन कंप्यूटरों में बड़ी मात्रा में गर्मी उत्पन्न होती थी। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि भाई बड़ा एक क्षेत्र, बड़ा एरिया लेते थे, मेमोरी बहुत छोटी थी, बिजली ज्यादा जो है खर्च होती थी और इनमें गर्मी बहुत उत्पन्न होती थी जब ये कंप्यूटर अपना वर्क करते थे। एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट आप जानिएगा कि इस कंप्यूटर का जो वजन था वो 30 टन था। अब 30 टन दोस्तों कौन उठाएगा यार, ये बताओ। अगर आकार की बात करें तो एक 50 बाई 30 के कमरे, 50 बाई 30 चौड़ाई लंबाई में, अरे हॉल टाइप की बात कर रहा है दोस्तों, 50 बाई 30 के कमरे का आकार था जितने में एक बारात टिक जाएगी। समझो दोस्तों, मेरी बात समझ रहे हैं आप? पहली पीढ़ी में इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या है, ये अभी पहली पीढ़ी चल रहा है। इस कंप्यूटर में 18,000 वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था। जैसे एक टीवी में एक वैक्यूम ट्यूब होती है, इसी तरीके से ये देखिए वैक्यूम ट्यूब है, छोटी-छोटी लगी हुई है। तो वैक्यूम ट्यूब का जो कंप्यूटर है वो पहली पीढ़ी का कंप्यूटर था और इसमें लगभग 18,000 वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया गया। तो भाई समझ सकते हो कि आकार कितना बड़ा होगा, कितना ज्यादा वजन होगा, है ना। बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है। चलिए, अगर मैं आपसे बात करूँ कि क्या आज के जो कंप्यूटर हैं वो पहली कंप्यूटर की तुलना में बहुत फास्ट काम करते हैं, तो बिल्कुल आप कहोगे कि सर बहुत फास्ट काम करते हैं। समझो कैसे कि पहली पीढ़ी के जो कंप्यूटर हैं, इस कंप्यूटर को जोड़ करने में 200 माइक्रोसेकेंड तथा गुणा करने में 200 माइक्रोसेकेंड लगते थे, और आज के आज के कंप्यूटर में नैनो सेकेंड छोड़ो यार, बहुत कम सेकंड लगता है, यहाँ माइक्रो सेकंड छोड़ो यार, बहुत विट समय भी नहीं लगता है। हम कह सकते हैं कि पहले पीढ़ी वाले जो कंप्यूटर हैं उनमें समय ज़्यादा लगता था, गुणा करने में और जोड़ करने में जो समय है वो आपका यहाँ पर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, किसी भी तरीके से घुमा के क्वेश्चन ये पूछ सकता है। चैनल पर पहली बार कोई बहन, कोई भाई, कोई गृहिणी है तो ईमानदारी से सिलेक्शन के लिए सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ईमानदारी पढ़ने में होनी चाहिए। चलिए, अगर पहली पीढ़ी के कंप्यूटर के बारे में देखा जाए तो इसे संचालित करने के लिए एक लाख पचास हजार वाट बिजली की आवश्यकता होती थी। अब बिजली के बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट बता दिया जो एग्जाम में एक बार बहुविकल्पीय क्षेत्र में पूछा गया क्वेश्चन है। इस पीढ़ी के कंप्यूटर को एसी की आवश्यकता होती थी, यानी अल्टरनेटिंग करंट, जो एसी जो करंट होता है ना, उसमें एसी डीसी दो करंट होते हैं ना, अल्टरनेटिंग जो करंट होता है वो दोस्तों इसी पहली पीढ़ी के कंप्यूटर के लिए काम करता था। बिल्कुल क्लियर हो गया। कौन से फैक्ट क्लियर हुए? वैक्यूम ट्यूब वाला कंप्यूटर पहली पीढ़ी का, सबसे ज्यादा बिजली खर्च वाला पहली पीढ़ी का, सबसे ज्यादा आकार पहली पीढ़ी का, गुणा भाग करने वाला, गुणा जोड़ करने वाला 200 माइक्रोसेकेंड मैंने बता दिया पहली पीढ़ी का। इसके साथ ही साथ दोस्तों सीमित मेमोरी पहली पीढ़ी और एसी करंट पहली पीढ़ी, एक लाख पचास हजार वाट बिजली की आवश्यकता पहली पीढ़ी। सबसे ज्यादा गर्म रखने वाला, सबसे ज्यादा गर्मी उत्पन्न किससे, कौन से कंप्यूटर कौन सी पीढ़ी से होते थे? पहली पीढ़ी। ठीक है, चलिए पहली पीढ़ी से इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको एक और जानना चाहिए, एक नहीं बल्कि अभी काफी बताएँगे हम आपको। देखिएगा यहां पर पहली पीढ़ी के जो कंप्यूटर होते थे उनको ऑपरेट करने के लिए, यानी उनको चलाने के लिए मशीन भाषा का, यानी मशीन भाषा का इस्तेमाल इसकी प्रोग्रामिंग भाषा के रूप में किया जाता था। जो उस कंप्यूटर की लैंग्वेज हुआ करती थी उसका जो प्रयोग है वो प्रोग्रामिंग भाषा के रूप में किया जाता था। कैसे प्रोग्रामिंग भाषा कैसे होती है? जैसे प्रोग्रामिंग भाषा जो बच्चे कंप्यूटर को चलाते होंगे, जो बहनें चलाती होंगी, उनको पता होगा कि प्रोग्रामिंग भाषा वही होती है जो कंप्यूटर में संचालित होती है, जैसे सी प्लस प्लस, जावा वगैरह, N E T, S T M L. तो ये जो है प्रोग्रामिंग भाषा के रूप में इसे देखा जाता। बहुत ध्यान से समझने की आवश्यकता है, अगर आपको बिल्कुल नहीं आता है तो भी आपको समझा दूंगा बहुत आसान भाषा में। देखो, पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में पंच कार्ड, पेपर टेप और मैग्नेटिक टेप इनपुट और आउटपुट डिवाइस की तरह इस्तेमाल किया जाता था। जैसे आपने देखा होगा कि आपके पिताजी की जो शादी हुई थी, आपकी माताजी की जो शादी हुई थी, आज भी आपकी एल्बम में उनकी फ़ोटो देखी, देखने को मिल जाती होंगी। तो उसमें से आपको फ़ोटो के बाद फ़ोटो भी दी जाती थी और एक, एक, अ, ब्लैक एंड वाइट टाइप की जो क्या होती थी, एक रील टाइप की होती थी, ऐसी रील टाइप की है ना, कैमरे में जो रील टाइप की मिलती है, आज भी मिलती है। तो उसमें उस रील को भी दिया जाता था, जिसमें ऐसे आप देखोगे प्रकाश में तो भूतनी जैसा, भूत जैसे, भूतनी जैसे बंदे और बंदियां लगेंगी, है ना। तो वही दोस्तों क्या है, वही दोस्तों पेपर टेप, पंच कार्ड और मैग्नेटिक टेप की बात हो रही है। तो पहली पीढ़ी में इसका इस्तेमाल हुआ और आज तक चला आया, ठीक है ना। चलिए, यह इंपॉर्टेंट फैक्ट कतई नहीं भूलना। इसमें देखिए, पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में एक समय पर एक ही समस्या को हल करने में सक्षम थे। अब दोस्तों अगर आज की पीढ़ी की बात करूँ तो पांचों पांच पीढ़ी है कंप्यूटर की। आज की पीढ़ी में देखा जाए तो वहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि एक समय में कई समस्या को कंप्यूटर हल कर सकता है। लेकिन अगर क्वेश्चन एग्जाम में यह पूछा जाए कि पहली पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषता क्या है, या क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है कि एक समय पर एक ही समस्या को हल करने में जो सक्षम थे वो कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर है, वो प्रथम पीढ़ी के। यानी एक समय में इसको समस्या दी जाए तो ये कैलकुलेट करेगा कुछ समय और फिर आपको समाधान देगा, फिर आपको आंसर देगा। चलिए अब देखो, मैं आपको डिटेल और पूरा सारांश सहित बताऊँगा जिसमें आपको कोई समस्या ना हो, जिसमें मैं आपको ये पूरी तरीके से चेताना चाहता हूँ कि अगर कोई क्वेश्चन यहाँ से आता है तो बाद में ये ना कहने को मिले कि सर आपने ये पढ़ाया नहीं। हमने आपको बोला था कि दुनिया का सबसे पहला कंप्यूटर इनिएक था। इनिएक का फुल फॉर्म भी बताया था, नहीं बताया है, सही तरीके से शिद्दत के साथ पढ़ो सब कुछ। यहाँ पर चार पॉइंट आपको दिख रहे हैं, एक इनिएक, एक इडवैक, एक इडसैक, एक यूनिवैक, ठीक है ना। ये पढ़ लो, कंप्यूटर पहली पीढ़ी के खत्म। पहली पीढ़ी में कई कंप्यूटर का निर्माण हुआ जिसमें इनिएक यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज्यादा बनता है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है ना। तो पहली पीढ़ी में कई कंप्यूटर का निर्माण हुआ, इनको नोट किया जाए, इनिएक, इडवैक, इडसैक और यूनिवैक हमारी भाषा में। अब जैसे अगर मैं बात करूँ कि प्रथम पीढ़ी में सबसे पहले इनिएक, तो यह दोस्तों अगर देखा जाए, ध्यान दीजिएगा, अगर मैं आपसे ये पूछ लूं, छोटा सा सवाल अगर मैं पूछ लूं आपसे कि इनिएक का फुल फॉर्म क्या होता है बेटा, इनिएक का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आप क्या बताओगे? E N I A C. ENIAC का फुल फॉर्म क्या होता है, आप क्या बताओगे? Electronic numerical integrator and computer. Video को रोक के फिर से मैं कह रहा हूं, electronic numerical integrator and computer इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है ना, याद रखिएगा। अब चलते हैं अपने पॉइंट पर। यह पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था, यह क्वेश्चन यहां से बनेगा, इसको नोट किया जाए, नोट किया जाए, जिसे जॉन एकर्ट और जॉन मॉचले ने इसको बनाया था। कहाँ के निवासी थे? यूएसए, ठीक है ना, ये बात आपको याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अमेरिका के वैज्ञानिक John Mauchly and John Eckert ने दुनिया का पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर बनाया था। 15 फरवरी 1946 को बनाया था। एक बार इस डेट को भले ही भूल जाना, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लिख जरूर लेना क्योंकि डेट आपसे मुश्किल में पूछी जाएगी। लेकिन हाँ, इनिएक की डेट पूछ सकता है कि इनिएक जो है कब बना था। 15 फरवरी तो मुझे नहीं लगता अगर बहुत ज़्यादा डिटेल में डाल देगा, लेकिन इनिएक की डेट पूछी गई है कि जो इनिएक पहला कंप्यूटर बना था वो किस समय बना था। ये पहली पीढ़ी का कंप्यूटर बेटा है और ये बना था 1946 में, क्योंकि इसी के अंदर आ रहा है, उन्नीस सौ सैंतीस उन्नीस सौ तिरपन के बीच में आ रहा है ना, 46। बहुत बढ़िया। तो ये वाला हो गया आपका क्या है, electronic numerical integrator and computer, USA America के द्वारा, व्यक्ति के द्वारा बनाया गया।
इडवैक इस विकास, इसका विकास 1945 में हुआ था, लेकिन इतना ज़्यादा चर्चित नहीं रहा। फुल फॉर्म पूछ सकता है, बिल्कुल पूछ सकता है, मैं कतई नहीं आपसे कहूँगा कि इसको ना लिखो, इसको जरूर लिखिए। इडवैक का फुल फॉर्म होता है electronic discrete variable automatic computer, EDVAC कहलाता है। ठीक है, चलिए इतना ज्ञान आपको रखना है। मैं फिर से आपको दोहरा रहा हूं, इडवैक 1945 में जन्मा है, इलेक्ट्रॉनिक डिस्क्रीट वेरिएबल ऑटोमेटिक, क्योंकि इसका जो विस्तार हुआ था वो पूरी तरीके से नहीं हुआ, इसलिए इनिएक ने अपनी जगह स्था-, स्थापित कर ली। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, बहुत से बच्चे कमेंट में लिखने लगते हैं। तो इडवैक और इनिएक में अंतर है, विकसित इनिएक पहले पूरा हुआ। इडवैक की अगर मैं बात करूं कि इसमें पूर्व कंप्यूटर में प्रोग्राम एवं डाटा संग्रह करना बहुत मुश्किल था, क्योंकि ये आकार में बड़े हुआ करते थे, मेमोरी में छोटे हुआ करते थे, इसलिए यह डाटा संग्रहण करने में मुश्किल होते थे, है ना। चलिए एडसेक में देखिएगा कि एडसेक को उन्नीस सौ उनचास में एम बी विल के द्वारा बनाया गया, एम बी विल के द्वारा बनाया गया और यह कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में विकसित किया गया था। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में इसको विकसित किया है, यह बात आपको जाननी चाहिए दोस्तों। बहुत बढ़िया, यह पहली पीढ़ी का कंप्यूटर था। इसके अलावा हम बात करेंगे यूनिवैक, यानी इस पीढ़ी का अंतिम कंप्यूटर यूनिवैक फर्स्ट, जिसको हम यूनिवर्सल अकाउंटिंग कंप्यूटर के नाम से जानते हैं। तो यह यूनिवर्सल अकाउंटिंग कंप्यूटर संगठन द्वारा जे इकर्ट द्वारा बनाया गया, जे इकर्ट के द्वारा बनाया गया एंड जे मोची के द्वारा उन्नीस सौ इक्यावन में तैयार किया गया। तो एक काम अब करना है आपको कि इडवैक कब तैयार हुआ, इडसैक कब तैयार हुआ, इनिएक कब तैयार हुआ, इनिएक सबसे पहले तैयार हुआ, यह बात दिमाग में रख लेना है, उनका सन आपको जरूर याद रखना है। ठीक है, चलिए दो तीन स्लाइड और देखिएगा। दो स्लाइड में पहली पीढ़ी की विशेषता। तो मैंने क्या बोला कि अब यहां से आपके क्वेश्चन बन जाएंगे। अभी जितना आपने डाउट होगा, जितना आपने पहली पीढ़ी में पढ़ा है उसमें अगर डाउट होगा तो यहां से चार लाइन में क्लियर हो जाएगा और यहीं से क्वेश्चन बन जाएंगे। वैक्यूम ट्यूब द्वारा निर्मित कंप्यूटर दोस्तों पहली पीढ़ी का, मशीनी भाषा का प्रयोग दोस्तों पहली पीढ़ी का आंसर, अधिक महंगा कंप्यूटर पहली पीढ़ी का, आकार में बहुत बड़ा दोस्तों पहली पीढ़ी का। चार क्वेश्चन बन गए। चलिए, अधिक वजनी और धीमी गति का दोस्तों पहली पीढ़ी का, एसी अल्टरनेटिव करंट दोस्तों पहली पीढ़ी का, अधिक मात्रा में बिजली का उपयोग पहली पीढ़ी का, इनपुट और आउटपुट के लिए पंच कार्ड और चुंबकीय टेप का प्रयोग बताया था ना, पेपर टेप, पंच कार्ड, चुंबकीय टेप पहली पीढ़ी का। तो यहां पर दोस्तों ये चार क्वेश्चन और चार क्वेश्चन, आठ क्वेश्चन पहली पीढ़ी से निकल कर आते हैं। इसके अलावा सबसे ज्यादा बिजली खर्च, ऊर्जा खर्च, सबसे ज्यादा गर्मी, सबसे कम मेमोरी, आकार में बड़े, ये और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ गए होंगे। मुझे उम्मीद है कि हर बहन हर भाई के चेहरे पर यह मुस्कान होगी कि जितना भी डाउट अभी तक पहली पीढ़ी में था वो खत्म हो गया।
अब चलते हैं, हम देखते हैं दोस्तों कि आप जो है दूसरी पीढ़ी को किस तरीके से देख पाएँगे। भाई दूसरी पीढ़ी को किस तरीके से देख पाएँगे। अब देखो यहाँ पर आपको हेडिंग डालनी है कि दूसरी पीढ़ी का जो कार्यकाल था वो क्या है। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ बासठ के बीच में बनाए गए, यानी इनका एक कार्यकाल था। अच्छा, पहली पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल हुआ था, तो अब वैक्यूम का इस्तेमाल नहीं होगा क्योंकि क्वेश्चन पहली पीढ़ी तक सीमित था। समय बदला, समय के नए एज में घुसे और दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर आ गए। एक नया आविष्कार हुआ, वैक्यूम ट्यूब को हटाया गया, रिप्लेस करके ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया। आपने देखा होगा हर चीज की इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड में ट्रांजिस्टर का प्रयोग होता है, जिसमें जो ट्रांजिस्टर होता है वो पी और एन प्रकार के अर्धचालक के माध्यम से बनाया जाता है। ट्रांजिस्टर क्या है? एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो पी और एन अर्धचालक के माध्यम से बनाया जाता है। याद रखना है, बहुत अच्छी तरीके से आपको मैं बता दूँ कि जब भी आप कोई चीज खोलते होगे, आपने देखा होगा बाजा तोड़ दो, उसमें भी निकल आता है ये, ये आपका ये, ये देखिए इस तरीके का है ना, तो हर जगह आपको ये मिल जाएगा। हम दूसरी पीढ़ी पढ़ रहे हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा, इसमें ट्रांजिस्टर का प्रयोग हो रहा है। इस पीढ़ी के कंप्यूटरों में चुंबकीय कोर का उपयोग, वहाँ टेप, यहाँ कोर का उपयोग, प्राइमरी मेमोरी, ये आएगा नहीं चुंबकीय कोर, चुंबकीय कोर का उपयोग प्राइमरी मेमोरी और चुंबकीय टेप और चुंबकीय डिस्क का उपयोग सेकेंडरी मेमोरी के लिए किया जाता था। अब आपको याद कैसे करना है कि भाई प्राइमरी मेमोरी में क्या याद होता करना है। प्राइमरी मेमोरी में चुंबकीय कोर का उपयोग होता था, चुंबकीय टॉप टेप और चुंबकीय डिस्क का उपयोग सेकेंडरी, दो चीजें याद रखना है, प्राइमरी मेमोरी होती थी दूसरी पीढ़ी में और सेकेंडरी मेमोरी। सेकेंडरी मेमोरी में चुंबकीय टेप चुंबकीय डिस्क है, प्राइमरी में चुंबकीय कोर है, इतना याद रखना है। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर को हम पढ़ रहे हैं। इस पीढ़ी में असेंबली और मशीन लैंग्वेज को और आसान और ताकतवर बना दिया गया। जो लैंग्वेज पहली पीढ़ी में चल रही थी उसमें समय के बदलते परिदृश्य से हमने और वर्क किया और हमने ऐसा वर्क किया कहीं ना कहीं जो कंप्यूटर की ताकत और क्षमता और मेमोरी की कैपेसिटी है वो और डेवलप हो गई और अच्छी हो गई, ठीक है ना। इसलिए आपको बहुत ध्यान रखना है कि जैसे जैसे समय बदला वैसे वैसे कंप्यूटर की ताकत बढ़ती गई। प्रोग्राम की जो भाषा पहले चल रही थी उसमें लैंग्वेज में कोबल लैंग्वेज, फोर्ट्रान जो एक लैंग्वेज है प्रोग्राम की भाषा की, अगर इन कंप्यूटर लैंग्वेज है, इस अवधि के दौरान विकसित हो गई थी। तो यहाँ से ये फैक्ट आपका बनता है कि कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर में फोर्ट्रान जैसी, कोबल जैसी भाषाएँ विकसित हुई, डेवलप हुई। तो ये दूसरी पीढ़ी की बात करेंगे।
दूसरी पीढ़ी के कुछ कंप्यूटर के उदाहरण जैसे आई वी एम सोलह सौ बीस, ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि निम्नलिखित में कौन सा कंप्यूटर दूसरी पीढ़ी का है, निम्नलिखित में कौन सा कंप्यूटर पहली पीढ़ी का है। तो इनिएक, इडवैक, इडसैक, यूनिवैक, इस तरीके बताया ना, तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि हाँ क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं। निम्नलिखित में कौन सी पहली पीढ़ी का कंप्यूटर नहीं है, तो दो तीन डाल देगा, है वाले एक डाल देगा आईवीएम, तो आईवीएम टिक कर देना। तो आईवीएम 1620 है दूसरी पीढ़ी का। आईवीएम 1620 पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों की तुलना में इसका आकार छोटा था क्योंकि डेवलप हो गया समय के आस, आ, बदलते परिदृश्य से, है ना, और बिजली थोड़ी कम हो गई, लेकिन बिजली अभी भी लग रही है। और इसे अधिकांशतः वैज्ञानिक कार्यों ने साइंटिफिक वर्क के लिए काम किया जाता था। जो साइंटिफिक जो खोज होते थे, आविष्कार होते थे, उसके लिए इसका यूज हुआ। 1620 आईवीएम 1620 दूसरी पीढ़ी का है। ये वाला कंप्यूटर आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए, आईवीएम 1401 दूसरी पीढ़ी का है, ध्यान दीजिएगा, ये भी दूसरी पीढ़ी का है, मैं अभी बताऊंगा आपको। आईवीएम, आईवीएम वाली सीरीज ही दूसरी पीढ़ी को याद रख लेना है, इससे आपको भूलना, भूलने में थोड़ी सी परेशानी नहीं होगी, भाई भूलोगे नहीं, मैं ये कहना चाहता हूँ। आईवीएम 1401, इसका आकार अपेक्षाकृत छोटे से मध्यम से था, भाई समय बदला, आकार छोटा हुआ, मेमोरी ज़्यादा हुई, व्यवसायिक कामों के लिए इस्तेमाल किया गया। तो आईवीएम 1401 व्यवसायिक, आईवीएम 1620 साइंटिफिक वर्क, वैज्ञानिक कार्य के लिए आईवीएम 1620, आईवीएम 1401 किसके लिए? व्यवसायिक कार्यों के लिए। सीडीसी 3600 ये भी एक दूसरी पीढ़ी का कंप्यूटर है, इसका आकार बड़ा था और वैज्ञानिक कार्यों के लिए, तो आपको यहाँ पर सीडीसी 3600, आईबीएम 1620 ये एक साथ में याद कर लेने हैं, साइंटिफिक वर्क के लिए दोनों यूज हुए। पहली पीढ़ी की तुलना में ज़्यादा विश्वसनीय थे दूसरी पीढ़ी वाले कंप्यूटर। इसमें असेंबली और हाई लेवल लैंग्वेज जैसे फोर्ट्रान कोबल का उपयोग किया जाता था। पहली पीढ़ी की तुलना में आकार में छोटा था, जिससे स्पेस कम हो गया रखने में और जगह बच गई, वजन कम हो गया। इनमें कम गर्मी उत्पन्न होती थी। पहली पीढ़ी की तुलना में कम बिजली खर्च होती थी, लेकिन होती थी, ज़्यादा भी हो रही अभी, क्योंकि जैसे तीसरे में बढ़ेंगे तो और कम हो गई, चौथे में बढ़ेंगे तो और कम होगी, पांचवीं में जाएंगे और कम होगी। पहले के कंप्यूटर से तेज हुए, एसी की आवश्यकता रही इसमें भी, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों तीसरी पीढ़ी उन्नीस से 1972 के जगत की, ध्यान दीजिएगा। इस पीढ़ी में ट्रांजिस्टर को रिप्लेस किया गया, ट्रांजिस्टर को रिप्लेस किया गया और आईसी को लाया गया। पहले में क्या था? वैक्यूम ट्यूब, उसको रिप्लेस करके क्या आया? ट्रांजिस्टर दूसरी में आया। समय बदला, वैज्ञानिक खोज हुई, ट्रांजिस्टर को भी लात मार के बोला कि नहीं बेटा तुम नहीं आओगे, अब आईसी का नाम है, आईसी बढ़ेगा, यानी इंटीग्रेटेड सर्किट। इंटीग्रेटेड सर्किट दोस्तों, ये आईसी जो है आपका जगह ले लिया। ठीक है ना, ये बात आपको याद रखना है। इंटीग्रेटेड सर्किट दोस्तों आपको याद रखना है। अच्छा, ये भी इंटीग्रेटेड सर्किट क्या होता है, एक बहुत स्मॉल चिप टाइप का होता है, बहुत छोटा होता है, एक चिप टाइप का होता है जो रेफ्रिजरेटर, लैपटॉप, मोबाइल, इन सभी में ये आईसी वर्क करता है। ठीक है ना, छोटे चिप टाइप की होती है। ट्रांजिस्टर, कैपेसिटर, डायोड, ये इन सभी की मदद से जोड़ा जाता है। इसमें ट्रांजिस्टर को छोटा करके सिलिकॉन चिप पर रखा जाता है, रखा गया। इंटीग्रेटेड सर्किट का आविष्कार जो किया था वो जैक किल्बी ने किया था। यानी जो आईसी का प्रयोग हुआ है तो क्वेश्चन बन गया कि आईसी का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में हुआ, तीसरी में। दूसरी में क्या क्या हुआ, ट्रांजिस्टर का। पहली में क्या हुआ, वैक्यूम ट्यूब का। इस पीढ़ी के कंप्यूटर में रिमोट प्रोसेसिंग, टाइम शेयरिंग और मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग किया गया। ठीक है बेटा, बहुत सुंदर। एक बार स्क्रीनशॉट लो और इसको नोट करो। <coughs> सॉरी, देखिए, ठीक है, चलिए। अच्छा, तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर के नाम में आपको मैं बता दूँ, थोड़ा सा आईवीएम वाला यहाँ पर आपको नुकसान पहुँचा सकता है कि मैंने वहाँ पर आपको बोला था कि आईवीएम जो है आपको 200, अ, अ, दूसरी पीढ़ी में याद रखना है। तो आईवीएम से मैं एक यहाँ पर आपको करे दे रहा हूँ कि आईवीएम छत्तीस सौ, आईवीएम छत्तीस सौ नहीं, सीडीसी छत्तीस सौ है और आईवीएम चौदह सौ एक है, सोलह सौ बीस, ये दूसरी पीढ़ी के थे। यहाँ पर आपको वहाँ पर सीडीसी छत्तीस सौ था, यहाँ पर आईवीएम तीन सौ साठ था, इसलिए आपको इसको याद रखना है कि ये अपवाद के रूप में आपको मान लेना है। कैसे याद करना ये आपकी समस्या है। तो हर कंप्यूटर आईवीएम दो दूसरी पीढ़ी का नहीं रहेगा। नोट करके लिख लो कि आईवीएम 360 जो सीरीज है वो तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर की है और हनीवेल 6000 सीरीज जो है वो भी तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर की। विशेषताएँ क्या है बेटा? इंटीग्रेटेड सर्किट का उपयोग पहली और दूसरी पीढ़ी की तुलना में ज्यादा विश्वसनीय था, यानी समय बदला, वैज्ञानिक आविष्कार हुए और बढ़िया तरीके से चीजों को देखा गया। आकार में छोटा और तेज, लेकिन रखरखाव में अभी भी कठिन। यानी रखरखाव में अभी कठिन क्यों था? क्योंकि आकार में छोटा तो हो गया लेकिन बड़ा तो अभी भी था ना यार। पहली पीढ़ी के दूसरी पीढ़ी के मुकाबले में छोटा तो जरूर हुआ, कम स्पेस लिया, लेकिन रख रखाव में दिक्कत हो रही थी, तो मतलब वजन ज्यादा था, आकार ज्यादा था। अन्य पीढ़ी की तुलना में कम ऊर्जा, या ऊर्जा कर लेना, कम ऊर्जा की खपत हुई, यानी बिजली की कम खपत हुई। पहली पीढ़ी में तो एक लाख पचास हजार यूनिट की बात करें, टन की बात, कुछ ऐसा खर्च हो रहा था, मैंने आपको बताया। एसी की आवश्यकता यहाँ पर भी हुई, माउस और कीबोर्ड का उपयोग हुआ, तो इस क्वेश्चन में यहाँ पर बन गया कि कौन से पीढ़ी के कंप्यूटर में माउस और कीबोर्ड का उपयोग हुआ, तो क्वेश्चन आपका बन गया।
चौथी पूरी पीढ़ी डाल लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त। और हम वीडियो के अंतिम छोर पर आ चुके हैं, चौथी और पांचवी, बहुत छोटे छोटे क्राइटेरिया है जो एग्जाम के लिए पांचवी पीढ़ी और चौथी पीढ़ी बहुत इंपॉर्टेंट। इस पीढ़ी के कंप्यूटर में बी एल एस आई का प्रयोग हुआ, तो क्वेश्चन बनेगा बेटा कि बी एल एस आई किस कंप्यूटर का हिस्सा था, कौन सी पीढ़ी में यूज हुआ? तो वी एल एस आई चौथी पीढ़ी में यूज हुआ, 1972 से उन्नीस सौ चौरासी का कार्यकाल रहा। बी एल एस आई का यूज हुआ और वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड इसका फुल फॉर्म है। सर्किट का उपयोग किया गया, तो क्वेश्चन यहां से बन गया, तो मुझे उम्मीद है कि आप ऐसे पॉइंट को नहीं भूलेंगे। ये आपका एक लोगो है, इस तरीके से आपने देखा होगा, कोई भी चीज़ें आप तोड़ते रहते हो, मोबाइल तोड़ दिया, कैलकुलेटर तोड़ दिया, उसमें ये चीज़ें निकल आती हैं, है ना। चलिए, कंप्यूटर की चौथी पीढ़ी की शुरुआत 1972 से 2010 से मानी जाती है। याद रखिएगा 2010 से मानी जाती है, लेकिन अगर एनसीईआरटी में देखें तो उन्नीस सौ चौरासी यहाँ पर देखा जाता है, तो फिलहाल 1972 से 2010 के क्राइटेरिया में रख सकते हो, ठीक है। तो ये है आपका सिस्टम जिसका आविष्कार उनके एम्प्लॉय ने किया था। उन्होंने इसे इंटेल 4004 का नाम दिया। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चौथी पीढ़ी में बी एल एस आई का, बी एल एस आई जो सर्किट होता है इसका उपयोग हुआ। बी एल एस आई सर्किट के एक सिलिकॉन चिप पर लगभग 5000 ट्रांजिस्टर और अन्य सर्किट तत्व होते थे। अभी ट्रांजिस्टर का उपयोग होता था, उसमें ट्रांजिस्टर लगा दिए गए, बहुत सारे ट्रांजिस्टर लगा दिए, ठीक है ना। 5000 ट्रांजिस्टर लगाकर एक सर्किट तत्व बनाया जिसे माइक्रो प्रोसेसर कहा जाता था, ठीक है ना। तो ये चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर हम बी एल एस आई सर्किट पढ़ रहे हैं दोस्तों। बी एल एस आई का फुल फॉर्म है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने देखी। यह कंप्यूटर जीवन के हर क्षेत्र में बहुत तेजी से उपयोग किए जाने लगे थे, क्योंकि इनकी क्षमता जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, मेमोरी कैपेसिटी बढ़ गई, आकार छोटा हो गया, कम ऊर्जा लिए, <clears throat> स्पेस थोड़ा सा कम हुआ, और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि बहुत तेज़ी से काम करने लगे। पहली, दूसरी, तीसरी के मुकाबले चौथी पीढ़ी का जो रिजल्ट था, समस्या का हल जो था, बहुत तेज़ी से, बहुत फास्ट हो गया। अब मैं आपको बताऊं, चौथी पीढ़ी में यह कंप्यूटर जीवन के हर क्षेत्र में बहुत तेज़ी से उपयोग किए जाने लगे थे। अभी बताया, यह अन्य पीढ़ी के कंप्यूटरों की तुलना में सस्ते हुए, तेज हुए और ज़्यादा विश्वसनीय थे, क्योंकि जो पहली और दूसरी तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर थे उसमें रिजल्ट जो आता था वो 100% एक्यूरेट नहीं होता था, यानी विश्वसनीय नहीं थे। हो सकता था कि कुछ अगर हम कैलकुलेट करें तो वो गलत भी हो सकता था। इस तरीके से अगर मैं देखूं कि विश्वसनीय, ज़्यादा विश्वसनीय थे, चौथी पीढ़ी के भी अभी 100% नहीं थे, ज़्यादा विश्वसनीय थे, ठीक है। वेरी लार्ज, अब यहां पर विशेषताएं लिखिएगा जहां से क्वेश्चन आपको बनने को देख, देखने को मिलेंगे। वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड पर कौन निर्भर था? वो सर्किट जो उपयोग हुआ था वो चौथी पीढ़ी में। कम खर्च और अधिक तेज, चौथी पीढ़ी, आकार में छोटे कम वजनी, चौथी पीढ़ी, विद्युत का बहुत कम उपयोग, एसी की ज़रूरत नहीं, रखरखाव सरल दोस्तों, ऑपरेट करना और चलाना सरल, हाई लेवल लैंग्वेज यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट किया जाए। हाई लेवल लैंग्वेज का इस्तेमाल जो हुआ वो कहाँ पर हुआ? चौथी पीढ़ी में। चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों के नाम नोट किया जाए, डेक टेन, स्टार एक हज़ार, पीडीपी ग्यारह, Cray one, Cray X M P super computer, PCS, ठीक है ना। तो ये चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर थे, इनको नोट किया जाए। ये तो कतई नहीं भूलना कि पहली पीढ़ी कंप्यूटर कौन थे, उनके नाम ही ना लिखो आप, दूसरी के कौन थे, तीसरी के कौन थे, नाम ही ना लिखो। इस पीढ़ी में आप देखिए पांचवी पीढ़ी की अवधि जो है अभी तक आ गई, जो हम लोग अभी इरा में जो जी रहे हैं, ठीक है ना, उन्नीस सौ चौरासी से अब तक के कंप्यूटरों को पांचवी पीढ़ी की अवधि के कंप्यूटर कहा जाता है। यहाँ लिखा जरूर है 1990, लेकिन आज तक के, आज तक के कंप्यूटर आप लिख लीजिएगा। आज के बाद का जो समय है वो नैनो कंप्यूटर, माइक्रो कंप्यूटर आएंगे, सुपर कंप्यूटर भी आ चुका है। तो पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर हम लोग वर्तमान में यूज़ कर रहे हैं। इस पीढ़ी में वर्तमान के कंप्यूटरों को और भविष्य में आने वाले कंप्यूटरों को शामिल किया गया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों की गति अत्यधिक तीव्र है। इसके अलावा यह साथ साथ प्रोसेसिंग कर सकता है, एक समस्या को एक साथ, अलग-अलग समस्याओं को भी एक साथ, बहुत सी समस्याओं को भी एक साथ प्रोसेसिंग कर सकता है और उनका रिजल्ट एक साथ दे सकता है और एक्यूरेट दे सकता है, सबसे ज़्यादा विश्वसनीय। पांचवी पीढ़ी का लक्ष्य ऐसे उपकरणों को विकसित करना है जो सामान्य भाषा के उपयोग किए जाने वाले लोगों को जवाब दे सकता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें कंप्यूटर इंसान की तरह काम करते हैं, वे सी और सी प्लस प्लस और जावा जैसी हाई लेवल लैंग्वेज का उपयोग करते हैं। जैसे जैसे समय बदला दोस्तों, वैसे वैसे कंप्यूटर एक इंसानों का रूप ले लिया। चीज़ों को आप समझ रहे होंगे, मैं ऐसी उम्मीद करता हूं, और वीडियो को आपने लाइक कर दिया होगा, चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा, मैं ऐसी उम्मीद करता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि आपका समय बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत कीमती है। मैं ज़्यादा बात ना किए हुए हमने चीज़ों को आपको बहुत अच्छे से समझाया है। दो चार स्लाइड और देखेंगे, फिर हम चीज़ों को ख़त्म करेंगे, यानी तीन स्लाइड केवल देखेंगे। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर के नाम लिख लेना है, desktop, laptop, notebook, ultrabook, Chromebook. ये पांच कंप्यूटर आपको एग्जाम्पल के रूप में, बहुत सारे हैं लेकिन फिलहाल आपको मैं बता रहा हूं जहां से एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। पांचवी पीढ़ी के computer U L S I technology का उपयोग हुआ, यहां से बनेगा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है। U L S I technology का उपयोग हुआ दोस्तों, इस चीज़ को आप कतई नहीं भूल सकते, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कतई भूलना मत, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट। U L S I का फुल फॉर्म मैं अगर आपको बताऊं, अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। फिर से मैं बोल रहा हूं, लिखा नहीं है कोई बात नहीं, अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, ठीक है ना, अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन।
आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का विकास इसी में हुआ है। पोर्टेबल पीसी और डेस्कटॉप पीसी का उपयोग इसी पीढ़ी, पांचवी पीढ़ी की विशेषता है। इंटरनेट, ईमेल और W W W W W का फुल फॉर्म पूछा जाता है। वर्ल्ड वाइड वेब का विकास हुआ तो ये पूछ सकता है कि इसका विकास इसका विकास इसका विकास कहाँ हुआ? पांचवी पीढ़ी में। मल्टीमीडिया फीचर जैसे ध्वनि, ग्राफिक्स, चित्र और टेक्स्ट आदि का निर्माण हुआ, कहाँ पर हुआ? पांचवी पीढ़ी में हुआ। C C C C plus plus Java dot N E T यानी नेट ए एस पी जैसी हाई लेवल लैंग्वेज का उपयोग हुआ, किसमें हुआ? पांचवी पीढ़ी में। अधिक तेज, विश्वसनीय और सस्ते, बहुत सस्ते हो गए, बहुत कम स्पेस में, बहुत कम वजन में, बहुत कम ऊर्जा में, अधिक मेमोरी, हाई लेवल लैंग्वेज का उपयोग, सब कुछ सबसे सस्ते है। एक मेज पे आप रख सकते हो, पहले एक हाल में आपको रखना पड़ता था, टनों का वजन होता था। तो मुझे उम्मीद है कि आपने इस वीडियो को बहुत एंजॉय किया होगा। तीस मिनट की वीडियो ज़रूर थी दोस्तों, आधे घंटे की वीडियो मैं तभी पढ़ाता हूं जब वो वीडियो लगभग एक टीचर चार घंटे की करता है। ये बात आपको याद रखनी। लगभग चार घंटे की वीडियो हमने आधे घंटे में ख़त्म करी, बहुत शिद्दत के साथ और पूरे चित्रात्मक चीज़ों के साथ। हर जगह पर एक एक चित्र को लगाया गया है, किस तरीके से हमने चीज़ों को बहुत एक वे में बताने की कोशिश करी है। हम उम्मीद करते हैं आप और आपका परिवार खुशहाल रहे, क्योंकि जब आप एक बेहतरीन तरीके से चीज़ों को पढ़ते हैं तो हम ऐसी उम्मीद करते हैं कि आप कोई डाउट अपने दिमाग में नहीं रखते हैं, चाहे वो कंप्यूटर का कोई पहली पीढ़ी का हो, चाहे वो कोई भी ऐसी चीज़ जो डाउट होने वाली थी, वो सारे डाउट आज आपके इस वीडियो में कंप्यूटर से जुड़े हुए ख़त्म हो गए। हम उम्मीद करेंगे कि आपका वैल्यूएबल वैल्यूएबल कमेंट नीचे कमेंट बॉक्स में आएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद।